हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में मॉडल सेट नंबर एट देखने वाले हैं, जो कि आपके बिहार सचिवालय थर्ड सीजीएल के लिए है। देखिए, जो लोग इस क्लास को पहली बार देख रहे होंगे, आप प्लेलिस्ट में आकर चेक कर लीजिएगा, आपके लिए काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट बिहार सचिवालय के लिए करवा दिया गया है। अगर आपको क्लास का पीडीएफ चाहिए होगा, टेलीग्राम ग्रुप से आप ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है। अगर टेलीग्राम को ज्वाइन करने में प्रॉब्लम आए तो इस नंबर पे आप मैसेज करिएगा, टेलीग्राम ग्रुप का जो है आपका लिंक है वो आपको मिल जाएगा। देखिए नंबर ये रहा आपके सामने nine five seven six eight four three five five zero. इस नंबर पर आप मैसेज करके भी क्लास का टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो ले सकते हैं और आप पीडीएफ लेकर भी पढ़ सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, बताना है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया था। काफ़ी ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, बताइए। देखिए रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया था। देखिए अगर पूछेगा कि स्थापना बताइए, पूछा ही जाएगा कब की गई थी, अठारह सौ संतानवे में उनके जो गुरु थे रामकृष्ण परमहंस, उन्हीं के नाम पर किए थे। उद्देश्य क्या था, तो परमहंस का जो विचार वगैरह था इनका मतलब कहिए कि प्रचार प्रसार करना था। यहाँ पे देखिए जैसे आपका राजा राम मोहन राय है, इनके द्वारा, और आप याद करने की कोशिश करिए तो इनके द्वारा क्या किया गया था, तो अगर आपको ध्यान आ रहा हो तो अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में आत्मीय सभा की स्थापना इनके द्वारा किया गया था। और, और याद करने की कोशिश करेंगे अगर आप तो वेदांत कॉलेज भी इन्हीं के द्वारा, जो कि बस इसके 1815 के 10 साल के बाद यानी कि 1825 ईस्वी में जो आपका ये वेदांत कॉलेज है इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। और जैसे आपका ये देखिए केशव चंद्र सेन है, इनके द्वारा वेद समाज की स्थापना की गई थी। केशव चंद्र सेन के द्वारा वेद समाज की स्थापना सन अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में की गई थी। इन सबको याद रखिएगा, यहाँ से एक क्वेश्चन आपका आएगा ही आएगा। चलिए नंबर सेकंड बताइए, भारत में दास प्रथा कब अवैध घोषित किया गया था? देखिए ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, वर्ष 1843 में इसे अवैध घोषित कर दिया गया था, ठीक है। और अगर पूछेगा इसके किसके समय में किया गया था, ये जो आपके लॉर्ड एलनबरो थे इन्हीं के समय में दास प्रथा को बैन कर दिया गया था, मतलब अवैध घोषित किया गया था। नंबर थर्ड बताइए कि 1815 में निम्नलिखित में से किसने आत्मीय सभा की स्थापना की थी? ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, राजा राम मोहन राय के द्वारा किस चीज़ की आत्मीय सभा की स्थापना की गई थी, ठीक है। अगर पूछेगा कब किया गया था, अभी जस्ट आपको बताया गया था 1815 ईस्वी में कलकत्ता में आत्मीय सभा सभा की भी स्थापना की गई थी राजा राम मोहन राय के द्वारा। यहाँ पे मैच करना है, देखिए बताइए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। जहाँ भी टाइम चाहिए होगा आराम से आप वीडियो को रोक लिया करिएगा।
ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 ईस्वी में राजा राम मोहन राय के द्वारा, आदि ब्रह्म समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन के द्वारा और साधारण ब्रह्म समाज जो है ये आपका आनंद बोस, आनंद मोहन बोस जो है इनके द्वारा किया गया था। यहाँ पे सभी सही मैच किया हुआ है, इसे आप याद कर लीजिए, चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नंबर फाइव है, शारदा मणि कौन थी बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, अगर पता हो तो बताइए। Option number B Ramakrishna Paramhans की पत्नी थी कौन, तो शारदा मणि। देखिए शारदा मणि के बारे में ध्यान रख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। यह क्वेश्चन शायद आपको बहुत ही कम देखने को मिले और यही सब क्वेश्चन है जो इस बार आपके लिए बन के आएगा। थोड़ा सा जो भी नॉर्मल हर बार पूछा जाता है थोड़ा सा इस बार चेंज होने वाला है, इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिएगा। राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी 1828 में। ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। 1816 है, आपको पता होना चाहिए, संगोल संगोली की जो संधि है अंग्रेज और गोरखों के बीच में संगोली की संधि 1816 ईस्वी में ही हुआ था। 1830 ईस्वी भी देख लीजिए यहाँ पे, इसमें क्या हुआ था याद करिए, तो ये जो आपका ठगी प्रथा था ना इसको ख़त्म किया गया था, ठीक है। ये जो विलियम बेंटिक थे इन्होंने कर्नल था एक स्लीमैन, उन्हीं की सहायता से ठगी प्रथा का जो है समाप्त इन्हीं के द्वारा किया गया था 1830 ईस्वी में ही। किस मौर्य राजा ने दक्कन पर विजय प्राप्त की थी, नाम बताना है। तो सबसे पहले मौर्य राजा जो कि चंद्रगुप्त, ऑप्शन नंबर बी, इन्हीं के द्वारा दक्कन पर विजय प्राप्त किया गया था सबसे पहले। 16 महाजनपदों के युग में मथुरा इनमें से किसकी राजधानी थी? शूरसेन, ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। मथुरा पूछे किसकी राजधानी, तो शूरसेन की राजधानी थी, ठीक है। वज्जी के बारे में आपको पता है, वैशाली आपका, फिर जो जैसे वत्स यहाँ पे दिया हुआ वत्स कौशाम्बी का जो था राजधानी। फिर आपका जैसे काशी है, काशी के बारे में आपको पता होना चाहिए कि अगर इसके बारे में पूछेगा तो वाराणसी आपको बता देना है। ये सब राजधानी एक दूसरे का रहा था, ठीक है। भारत में चिश्तिया सूफी मत को स्थापित किया किसने किया था? शेख मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा किया गया था, ठीक है। तो ये जो आपका ऑप्शन नंबर बी है ना, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ये हो जाएगा। भारत में चिश्तिया सूफी मत के बारे में पूछेगा किसने स्थापित किया, स्थापित करने का श्रेय किसे जाता है, तो ख्वाजा मोइनुद्दीन को जाता है। निम्नलिखित में से किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया था, मतलब मना कर दिया था, नाम बताइए। तो देखिए ऑप्शन ए और बी आपने देख लिया, चलिए सी और डी देख के बताइए क्या इन सब में से कोई है या नहीं है। तो देखिए ऑप्शन नंबर जो सी आपका है ना, गयासुद्दीन तुगलक हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। गयासुद्दीन तुगलक ने निजामुद्दीन औलिया से भेंट करने से मना कर दिया था, ठीक है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है?
तो देखिए सबसे पहले ये समझ लीजिए कि संसद के द्वारा पूछेगा अनुच्छेद, अनुच्छेद आपसे पूछा ही जाएगा, ध्यान रखेंगे। जैसे आपका जो ये संस्था और संस्थापक था ना, जैसे आत्मीय सभा की स्थापना संस्थापक कौन रहे थे, तो राजा राम मोहन राय। कब किया गया था? 1815 में। यहाँ से एक क्वेश्चन गारंटी रखिए कि आएगा। दूसरा जो आपका ये है, यहाँ से आना तय है संविधान में, खास करके कोर्ट वगैरह, हाई कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से यह एक क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखेंगे। संसद को अगर यहाँ पे पूछेगा तो सबसे पहले संसद करता है, उसके बाद देखिए 124 के अकॉर्डिंग संसद को ही उच्चतम न्यायालय की स्थापना है, गठन है, अधिकार वगैरह, शक्ति वगैरह है, इन सब के लिए ना कानून वगैरह बनाने का अधिकार भी इनके पास ही दिया हुआ है। तो अनुच्छेद 124 आपको ये ध्यान रख लेना है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? तो आपको पता है 25 वर्ष न्यूनतम आयु है। किसके लिए? लोकसभा के लिए। ध्यान रखेंगे, लोकसभा के लिए पूछेगा तो 25 वर्ष आपका है तो आप लोकसभा में फाइट कर सकते हैं, लोकसभा सदस्य बनने के लिए आप वो नामांकन अपना कर सकते हैं। राज्यसभा और विधान परिषद के बारे में ध्यान रखिएगा, राज्यसभा सबसे पहले और दूसरा आपका जो विधान परिषद है, विधानसभा नहीं विधान परिषद, इन दोनों के लिए एज का सीमा है कितना? 30 वर्ष का रखा गया है। चलिए आप लोग बताइए, विधानसभा के लिए अगर पता हो तो कमेंट करके आप बताएंगे। आप लोगों का कमेंट तो बहुत सारा आता है, बट थोड़ा सा आपको ये समझना पड़ेगा कि कम से कम ये लिख दिया करिए, विधानसभा आप टाइप करिए, एज आपको जो पता हो, 18 वर्ष, 21 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष, 35 वर्ष, जो भी पता हो, आप इसके बाद यहाँ लिखेंगे तो समझ में आएगा सामने वाले को भी आप किस चीज़ के बारे में लिखे हैं। आप लोग का जवाब ये ज़रूर आएगा कि कितना एज होता है, बट कोशिश करिए कि ये भी लिख देने का कि क्या लिखने जा रहे हैं, किस चीज़ के बारे में लिखने जा रहे हैं। बताइए कि राजनीतिक शब्दावली में शून्य काल का अर्थ क्या होता है? देखिए आपको बताया जा चुका है बहुत बार, संसद का जब दोनों सदन में प्रश्नकाल चलता है ना, उसके बाद का जो समय होता है ना, उसे ही आप शून्यकाल के नाम से जानते हैं। ठीक है, इस ये टाइम कब होता है? तो देखिए 12 बजे ना, 12 बजे प्रश्नकाल खत्म हो जाता है। ध्यान रखेंगे 12 बजे जो प्रश्नकाल है ये खत्म होता है और इसके खत्म होने के जस्ट बाद का जो टाइम होता है वो शून्यकाल स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आप क्या लिखेंगे इसमें, इसका अर्थ क्या होता है, इसमें क्या होना होता है, यही सवाल जवाब वगैरह जो है ना, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी होना होगा राइट आंसर। ठीक है, बताइए कि भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का जो दर्जा है देने का अधिकार किसको दिया गया है? तो ये आपको पता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चुनाव आयोग का ही काम है किसी भी दल को राष्ट्रीय दल या फिर क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का। ठीक है, नंबर 15 चलिए देखिए, बताइए कि बताना है कि राज्य जो पंचायती राज प्रणाली है ना, इसकी व्यवस्था की गई है, ठीक है। भारत के, भारत में निम्न में से किसके अंतर्गत किया गया है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर जो आपका सी है ना, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के ही अंतर्गत। अनुच्छेद अगर आपसे पूछेगा तो जरूर आपको पता हो गया होगा आपका अनुच्छेद आपका 40 हो जाएगा, 40 में ही यह दिया गया है, ठीक है। मौलिक अधिकार देखिए यहाँ पे आपका जो ऑप्शन नंबर ये है, मौलिक अधिकार अनुच्छेद 12 से लेकर के 35 में दिया हुआ है। मौलिक जो कर्तव्य है ये आपका अनुच्छेद इक्यावन के ए में, इक्यावन के ए में दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपका राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत के अकॉर्डिंग ही अनुच्छेद 40 में ये आपका जो ग्राम पंचायत से रिलेटेड दिया हुआ है। और जो आपका नीति निर्देशक सिद्धांत है इसके बारे में भी पूछेगा तो ये आपका 36 से लेके इक्यावन में दिया हुआ है, ठीक है। देखिए आप लोगों को लूसेंट का जो लूसेंट और क्राउन का जो ऑब्जेक्टिव वाला यानी कि होमवर्क वाला क्लास दिया जा रहा है ना, उसके तहत भी आपको ये करवा दिया जाएगा। और बहुत ही जल्द आप लोगों के लिए अब छोटा छोटा सा पार्ट वाइज लूसेंट का जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो मिलना स्टार्ट हो जाएगा। आज हो सकता है आप लोगों के लिए बायोलॉजी का जो जीव विज्ञान का जो फर्स्ट टॉपिक है वो आपको मिल जाएगा, उसका आप क्लास देखिएगा, क्योंकि देखिए वहाँ से भी एक दो क्वेश्चन हर एक सेट में आपको मिल जाएगा, जिसमें कि जीव विज्ञान का जो जैसे कुछ शाखाएं हैं ना, जैसे एपीकल्चर में क्या होता है तो आपको पता है मधुमक्खी पालन का जो अध्ययन होता है वो एपीकल्चर में ही किया जाता है। हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर के बारे में अगर पूछेगा तो उद्यान वगैरह से रिलेटेड ये रहता है आपका। फिर दूसरा जैसे मनुष्य को का क्या नाम रखा गया है, ठीक है, तो वैज्ञानिक नाम जो है होमोसेपियंस आप जानते हो। इस तरह का एक क्लास आज ही होगा तो आपके लिए आएगा, उसे आप देखिएगा। उसके बाद ये जो आपका अनुच्छेद वगैरह है इसको भी बहुत ही जल्द पार्ट वाइज करके आपको अच्छे से करवा दिया जाएगा, होमवर्क दिया जाएगा, फिर उसका एमसीक्यूज करवाया जाएगा। इस टॉपिक को जिसका कवर हो अच्छे से उनका तो कोई बात ही नहीं है, जिनका नहीं हो आप जरूर देखिएगा अच्छे से, अपना टॉपिक को आप स्ट्रॉन्ग करते चलिएगा, ठीक है। साथ ही साथ आपके लिए लूसेंट और क्राउन का भी सेट अब धीरे धीरे आते जाएगा, तो आज आप क्लास उसका भी जरूर देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, लोकसभा की कार्यवाही में भाग लेने के लिए, भाग लेने का जो अधिकार है ना वो किसे नहीं होता है, कहाँ पर पूछा है, लोकसभा में। तो देखिए भारत के जो राष्ट्रपति है ना, राष्ट्रपति के जो सचिव है ना, इनको नहीं दिया गया है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति के जो सचिव होते हैं उनको लोकसभा के कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार नहीं है। बाद बाकी इन तीनों को जरूरत के हिसाब से ये सब आते हैं और लोकसभा की कार्यवाही में भाग लेते हैं, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति को विशिष्ट केंद्र राज्य कोषीय संबंधों के बारे में सुझाव किसके द्वारा दिया जाता है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी, वित्त आयोग के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। वित्त आयोग पूछेगा कितना अनुच्छेद में है, याद करिए अनुच्छेद आपका 280 में दिया हुआ है। चलिए बताइए, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना किस किस पंचवर्षीय योजना की अवधि में किया गया था? राइट आंसर आपका हो जाएगा छठी पंचवर्षीय योजना, यानी कि ऑप्शन नंबर जो आपका छठवीं है, यानी कि सी नंबर हो जाएगा सही जवाब। उन्नीस सौ बेरासी में किया गया था, पता ही होगा आपको। चलिए बताइए कि भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना कब की गई थी? तो 1 सितंबर 1956 को। ऑप्शन नंबर जो आपका फर्स्ट है यही सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। फर्स्ट सितंबर 1956 में भारतीय जीवन बीमा की स्थापना की गई थी। 20 सूत्रीय कार्यक्रम गरीबी निवारण के लिए किसने, ये गरीबी निवारण है वो किसने दिया था ये बताना है। तो ये आपका जो गरीबी हटाओ है ना, इंदिरा गांधी के तहत ही 20 सूत्रीय कार्यक्रम में दिया गया था। कब पूछेगा तो 1975 यानी 1975 में ये दिया गया था। चलिए नंबर 21 बताइए, भारत में सर्वप्रथम तेल या फिर जो ऊर्जा संकट आया था वो कब आया था, वो ईस्वी आपको बता देना है। तो 21 का राइट आंसर हो जाएगा 1973 में हुआ था। ऑप्शन नंबर जो आपका यहाँ पे डी है ना, 1970 से लेके 80 के दौरान में आया था। एग्जैक्ट आपको ध्यान रखना है 1973, और अगर इस तरह से ऑप्शन देगा तो 1970 से 80 यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपको टिक करना है। भारत में अधिकतम विदेशी मुद्रा किसके निर्यात से कमाता है? भारत जो है ना अधिकतम विदेशी मुद्रा किसके निर्यात होने की वजह से कमाता है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर, कपड़ा के निर्यात होने की वजह से भारत में, यानी कहिए वस्त्र उद्योग की वजह से ना वर्ल्ड लेवल पे निर्यात जो है योगदान देने वाले में कपड़ा का ही मेन रोल रहता है। कवि विद्यापति का जन्म स्थल बिस्फी ग्राम किस जिले में है बताना है। तो नंबर क्या होगा यहाँ पे right answer, option number A हो जाएगा। बिस्फी ग्राम अगर पूछेगा दरभंगा आपको बता देना है, ठीक है, option number A right answer है। पटना कलम के अंतर्गत निम्नलिखित चित्रों में सामान्यतः किस विषय का चित्रण हुआ है बताइए तो क्या राइट आंसर होगा? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बिहार का सामान्य जनजीवन का, ठीक है। बताइए एक वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में साक्षरता की दर सबसे कम है? तो ये तो सोचना ही नहीं है, खैर पहले पहले भी बहुत बार आपको बताया जा चुका है। तो बिहार आराम से टिक करिएगा, पीछे वाला मामला में एकदम बिहार को टिक करते चलिएगा, ठीक है। चलिए देखिए बिहार के बाद अगर पूछेगा ना, बिहार तो सबसे मतलब कम है ही, मतलब बहुत गंदा कंडीशन बिहार का बना के रखा गया है। इसके बाद न्यूनतम साक्षरता प्रतिशत वाले तीन राज्य अगर पूछेगा, सबसे पहले बिहार, नंबर सेकेंड पे आपका हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, थर्ड पे हो जाएगा आपका राजस्थान, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए कि भारत में, और देखिए टॉप में अगर पूछेगा तो पता ही है साक्षरता में टॉप लेवल पे कौन कौन सा है, तो सबसे पहले आपका केरल हो जाएगा, सेकेंड नंबर पे आप मिजोरम याद रखिएगा, और थर्ड पे आपका हो जाएगा गोवा। साक्षरता के मामले में यह तीनों जो हैं राज्य काफ़ी आगे हैं भारत में। भारत में चालू मूल्यों पर प्रति व्यक्ति न्यूनतम आय वाला राज्य कौन सा है?
बिहार हो जाएगा, option number A right answer. बताइए कि यहाँ पे मैच करना है कहाँ से ये सारे चीज़ मिलते हैं। तो अभ्रक के लिए आपको गया ठीक करना है, अभ्रक गया में सबसे ज़्यादा। स्वर्ण के लिए अगर पूछेगा तो आपको मुंगेर बता देना है। डोलोमाइट रोहतास हो जाएगा और पेट्रोलियम के लिए आपको किशनगंज ठीक करना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप खुद से मैच कर लेंगे। बिहार में मक्का अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो बिहार में मक्का अनुसंधान केंद्र आपके बेगूसराय में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर, ठीक है। लीची अगर पूछेगा तो लीची के लिए आपको बता देना है कौन सा, मुजफ्फरपुर जो है ना ये लीची के लिए दिया हुआ है, देख के आप याद करने की कोशिश करिए इन सबको, ठीक है। चलिए पटना के बारे में आपको पता है, स्टेट जो बिहार स्टेट स्कूटर्स लिमिटेड है यहीं पर है, ठीक है। चलिए ट्वेंटी नाइन बताइए, दलहन केंद्र की स्थापना बिहार के किस शहर में की गई है? दलहन अनुसंधान केंद्र अगर पूछेगा तो मोकामा में किया गया, ऑप्शन डी आपको टिक करना है। देखिए तंबाकू बीड़ी का जो पत्ता होता है उसका उद्योग का केंद्र अगर पूछता है तो मुंगेर आपको बताना है। दरभंगा में क्या है बताइए, ऑप्शन नंबर जो आपका बी है, क्या याद कर याद करने की कोशिश करिए तो यहाँ पे ना मोतीलाल जूट मिल्स है, ठीक है। और भागलपुर में ध्यान आ रहा होगा अगर आपको तो सिल्क के लिए यानी कि बिहार स्टेट सिल्क जो है ये इसके लिए भागलपुर को आपको टिक करना है। बताइए कि पॉटजोल क्या है होता है, नंबर थर्टी का राइट आंसर क्या होगा? पॉटजोल जो है ये आपका कोनधारी वन प्रदेश में पाई जाने वाला मिट्टी होता है, तो ऑप्शन ए आपको टिक करना है। बताइए कि भारत में जूट के उत्पादन में बिहार का स्थान कौन सा है? तो बिहार का स्थान अगर पूछेगा तो आपको दूसरा बता देना है। सवाल है कि जूट उत्पादन में फर्स्ट नंबर पे कौन सा है, तो पश्चिम बंगाल हो जाएगा, ठीक है। वेस्ट बंगाल आपको ध्यान रखना है, पश्चिम बंगाल। देखिए भारत का जूट के उत्पादन में वर्ल्ड में फर्स्ट नंबर आता है, ठीक है। और सेकेंड पे अगर पूछेगा ना जूट उत्पादन में सेकेंड में विश्व में कौन सा देश है, तो आपको बांग्लादेश बताना है, ठीक है, बांग्लादेश आप बता देंगे। चलिए नंबर थर्टी टू बताइए कि भारत के किस राज्य में माना दर्रा स्थित है? काफ़ी इजी है, बताइए। माना दर्रा उत्तराखंड हो जाएगा आपका राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। अगर पूछेगा माना दर्रा कहाँ पर, तो उत्तराखंड में है। बताइए कि भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल, भूटान और चीन तीनों देशों के साथ लगती है? सिक्किम राज्य की सीमा जो है नेपाल, भूटान, चीन, यानी कि इन तीनों से लगता है। तो आपको क्या टिक करना होगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, आपको सिक्किम यहाँ पे बताना है। चलिए बताइए कि पश्चिम बंगाल की सीमाएं कितने देशों के साथ मिलती है? तो पश्चिम बंगाल की सीमा तीन देश, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश से बताना है। तो ऑप्शन यहाँ पे भी फिर आपका कौन सा हो जाएगा, नंबर सी सही होगा। कौन सा जिला गंगा किनारे में स्थित नहीं है? थर्टी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पूर्णिया जो है ना ये गंगा के किनारे में स्थित नहीं है। पूछेगा तो सौरा नदी करके है, उसी के पश्चिमी किनारे पर बसा हुआ कहिए कि मतलब जिला है बिहार का, ठीक है। नदी अगर पूछेगा नदी कौन सा, तो सौरा नदी आपको बता देना है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं गिरती है? इन सब में से कोई एक है जो अरब सागर में नहीं गिरती है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तुंगभद्रा जो है ना ये अरब सागर में नहीं गिरती है। बाद बाकी साबरमती, नर्मदा और मंडोवी जो है ना ये अरब सागर में जाकर क्या होता है, मिल जाती है। इंद्रावती जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? ओडिशा में हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही जवाब। इंद्रावती जल विद्युत परियोजना ओडिशा में है। पुराने लिच्छवी राज्य की राजधानी थी कौन सी? वैशाली हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही जवाब यहाँ पे। बताइए, सहजानंद सरस्वती द्वारा उन्नीस सौ उनतीस में बिहार में बिहार प्रांतीय किसान सभा किस लिए बनाई गई थी? चाहें तो वीडियो को रोक लीजिए, आराम से सोच के बताइए। देखिए यहाँ पे ना ऑप्शन नंबर जो आपका है ना, सहजानंद सरस्वती के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में बिहार क्रांति सभा की स्थापना जमींदार के द्वारा गरीब किसान के अधिकार पर जो आक्रमण होता था ना, उसी के विरोध में किया गया था। यानी आपका जो ऑप्शन नंबर है ना सी, जमींदारों द्वारा गरीब किसानों के अधिकारों पर आक्रमण के विरोध में, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ से आपके लिए करंट का क्वेश्चन है, बताइए वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर है? बताइए। नंबर फोर्टी का राइट आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भारत इकहत्तरवें नंबर पे है। भारत का पहला कृषि आधारित सोलर प्लांट कहाँ पर स्थापित किया गया है? 41 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, राजस्थान में। देखिए जैसे यहाँ पे वैश्विक खाद्य सूचकांक सुरक्षा सूचकांक आपने देखा ना, एक बात यहाँ पे समझ लीजिएगा, जैसे अभी तो ये इकहत्तरवें नंबर पे आपको बताया जा रहा है, आपके एग्जाम से पहले इसके लिए भी एक कहिए कि जो करेंट अफेयर्स का आता है डेटा वो आपको करवा दिया जाएगा, बताया जाएगा, इसके लिए भी बेफिक्र रहिएगा, क्योंकि अभी इकहत्तरवें पे है, हो सकता है ये घट के सत्तरवें पे या फिर बढ़ के बहत्तरवें पे भी जा सकता है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। अभी एग्जाम आपका पास में नहीं है तो करेंट अफेयर्स का इस तरह का डेटा जो कुछ दिनों पे आता है, साल में आता है, उसके लिए थोड़ा सा आप याद कर लीजिएगा, बट एग्जाम से पहले आपको देखना है, क्या पता एग्जाम दो तीन महीने में हो जाए या दो चार साल में हो जाए, इसीलिए थोड़ा सा इस बात का भी ध्यान रख लीजिएगा। तो अभी क्या देखा, भारत का पहला कृषि आधारित सोलर प्लांट कहाँ पर स्थापित किया गया है? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, राजस्थान में। देश का पहला वन चिकित्सा केंद्र किस राज्य में खोला गया है? क्या बताएंगे बोलिए? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उत्तराखंड में ना। किस देश ने वर्ष 2030 तक दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की घोषणा कर दी है? तो दक्षिण कोरिया के द्वारा किया गया है। 2030 तक दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की घोषणा। टाइम्स हायर एजुकेशन जारी द्वारा द्वारा जो जारी किया गया वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में किस यूनिवर्सिटी को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? आपको पहले के प्रैक्टिस सेट में टॉप फाइव जो कॉलेज वगैरह था, वर्ल्ड लेवल का यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी है, उसके बारे में आपको बताया गया था। आपको अगर ध्यान हो तो अच्छी बात है। बताइए क्या होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका Oxford university A right answer हो जाएगा। चलिए नंबर 45 बताइए कि हाल ही में बिहार की किस महिला को राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो right answer option number B हो जाएगा, रंजू कुमारी को दिया गया है, ठीक है, राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड। बिहार के पहले ट्रांसजेंडर कांस्टेबल का नाम बताइए।
ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पे, उचित नहीं रचित होना है यहाँ पे ना, रचित राज होगा ना, रचित राज हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? जस्ट अभी बीता है, बताइए। 47 का right answer option number B हो जाएगा, 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस आप मनाते हैं। द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष में किया गया था? ऑप्शन नंबर सी, वर्ष 1985 में द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत की गई है। निम्न विख्यात खिलाड़ियों में से राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाला पहला व्यक्ति कौन था? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा विश्वनाथ विश्वनाथन आनंद आपका राइट आंसर। निम्नलिखित में से अमृत और विष पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? ऑप्शन नंबर ए अमृतलाल सागर के द्वारा अमृत और विष पुस्तक लिखी गई है। जो लोग बुक और उनके ऑथर के बारे में क्लास अभी तक आपने नहीं देखा है, लूसेंट ऑब्जेक्टिव का एमसीक्यू, जिसे आप जरूर देखकर इस पोर्शन को भी आप अच्छा कर लीजिएगा, ठीक है। प्लेलिस्ट आपके लिए बना हुआ है, लूसेंट ऑब्जेक्टिव का क्लास जरूर देख लेंगे। बताइए, कशेरुका मानव शरीर के किस शारीरिक तंत्र का एक हिस्सा होता है? मेरुदंड के शारीरिक तंत्र का हिस्सा होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपको यहाँ पे बताना है। मेलाटोनिन इन चारों में से किसके प्रवेश को रोकने हेतु कोशिकाओं में प्रोटीन को एनकोड करता है? मेटा मेलाटोनिन अगर पूछेगा तो आपको क्या बताना है? तो वायरस के प्रवेश के लिए ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। वह न्यूनतम तापमान जिस पर कोई पदार्थ आग पकड़ता है वो क्या कहलाता है बताइए? तो वो आपका ज्वलन तापमान, यानी कि ऑप्शन नंबर जो आपका डी है ना, यही कहलाता है। देखिएगा, न्यूनतम तापमान जिस पर कोई पदार्थ आग पकड़ता है वो क्या कहलाता है? ज्वलन तापमान आप उसे कहते हैं। निम्न में से कौन सा शरीर का, का अंग एक फैली हुई रबर सीट की तरह व्यवहार करता है? देखिए ऑप्शन नंबर जो डी है ना, कान का पर्दा हो जाएगा। थोड़ा सा समझ लीजिएगा रबर की सीट की तरह का कहने का क्या सेंस है। देखिए जब भी कोई साउंड है ना इस पर्दे पर, मतलब कहिए कि कंपन वगैरह पैदा करती है, तो क्या होता है कि छोटा छोटा जो छोटी जो हड्डियां होती है ना, उसी के थ्रू कान का जो भीतरी वाला एरिया है वहाँ तक ये पहुँचता है। फिर भीतरी कान से ना यह जो आपका मस्तिष्क है यहाँ तक पहुँचने का ये काम कराता है, ठीक है। तब हम क्या करते हैं, सुन पाते हैं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी कान का पर्दा जो है रबर की सीट की तरह कंपन करते हुए एक तरह से कहिए कि यह काम करता है। पानी की टंकी ऊपर से देखने पर कम गहरी दिखाई देने का क्या कारण है बताइए? प्रकाश का अपवर्तन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो आपका है ना अपवर्तन, ये डी वाला, ये सही हो जाएगा। प्रकाश का अपवर्तन की वजह से ऐसा होता है। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय वायुमंडल में लालिमा किस कारण से छा जाती है बताइए? क्या टिक करेंगे यहाँ पे 56 का राइट आंसर?
सूर्योदय और सूर्यास्त के समय वायुमंडल में लालिमा का रीजन पूछेगा, प्रकाश का प्रकीर्णन होता है, जानते होंगे आप, ऑप्शन नंबर बी नहीं जानते हैं तो याद करते चलिए, कोई दिक्कत नहीं है। दीर्घ दृष्टि वाले व्यक्ति के लिए निकटतम बिंदु होता है, कौन सा बिंदु होता है? तो देखिए नेत्र के सामने वह जो निकटतम बिंदु जहां से कोई वस्तु कहिए कि आप स्पष्ट देख सकते हैं ना, उसे ही नेत्र की स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कहा जाता है। तो नॉर्मली आंख के लिए 25 सेंटीमीटर होता है, ध्यान रखिएगा। तो दीर्घ दृष्टि वाला अगर आपसे पूछेगा तो आप यहाँ पे क्या टिक करेंगे बताइए? दूर दृष्टि या आपका दीर्घ दृष्टि दोष वाले व्यक्ति के लिए निकटतम बिंदु क्या होता है? तो 25 सेंटीमीटर, आपको 25 सेंटीमीटर से अधिक होता है, ये आप ध्यान रखेंगे। बताइए कि वायु की संकट संघटक गैसें सामान्यतः होती है, वायु की संघटक जो गैस है नॉर्मली क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे हो जाएगा नाइट्रोजन और ऑक्सीजन सही जवाब, ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। देखिए बताइए नंबर 59, 59 में कि पानी और चौक के मिश्रण को पृथक किया जाता है किस विधि के द्वारा आप करते हैं? ऑप्शन नंबर ए अवसादन के द्वारा पानी और चौक के मिश्रण को अलग किया जाता है। जंग जिसे आप रस्ट जानते हैं, यह उदाहरण होता है किस चीज़ का यह एग्जाम्पल है बताइए? तो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए सही जवाब, यौगिक का उदाहरण होता है। जब एक लोहे के कील में जंग लग जाती है तो लोह ऑक्साइड का निर्माण होता है। देखिए जब एक लोहे के कील में जंग लग जाती है तो लोह ऑक्साइड का निर्माण भार में बढ़ोतरी के साथ हो जाता है, ठीक है। तो भार में बढ़ोतरी कहाँ पे? ऑप्शन नंबर देखिए जो डी आपका दिया हुआ है, यह आपका राइट आंसर हो जाएगा। बताइए कि पैरा पैरासीटामोल क्या है? आपको ध्यान आ रहा होगा पैरासीटामोल एक कहिए कि मतलब जो बुखार वगैरह में दिया जाता है तो पीड़ा पीड़ाहर आप इसे कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बताइए कि हाल ही में लुप्त पक्षी मतलब कौन सा पक्षी है जो अब गा, गायब होने के कंडीशन पे है? डोडो आप ध्यान रखेंगे और ये मॉरिशस में पाया जाता है। कहाँ पर? डोडो मॉरिशस आपको ध्यान रखना है। न उड़ने वाला पक्षी इसमें से कौन सा है? आप जानते हैं ईमू आपका न उड़ने वाला पक्षी है। कीटों का मुख्य लक्षण क्या है? कीटों का मुख्य लक्षण तीन जोड़ी टांगे होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो आपका बी है, तीन जोड़ी टांग राइट आंसर है। द्विनाम पद्धति के जनक कौन है? द्विनाम पद्धति के जनक कैरोलस लीनियस आपका हो जाएगा सही जवाब। तो ये जो आपका लीनियस है ये अधूरा नाम है, पूरा नाम यहाँ पे आप देख ही लीजिए इसको। सबसे पहले आपको कैरोलस और फिर लीनियस आपको बताना है। स्तनधारियों का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण बताइए तो क्या होता है? तो चार कोष्ठीय हृदय स्तनधारियों का महत्वपूर्ण लक्षण में आता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मेढक जो है, अगर पूछेगा मेंढक के बारे में तो ये तीन कोष्ठीय आता है, ध्यान रखिएगा। फिर आपका चिड़िया चार कोष्ठीय में आता है। और एक बात याद रखिएगा, कॉकरोच के बारे में भी अगर पूछेगा, यह सबसे अच्छा खासा मतलब कहिए कि कॉकरोच पूछेगा कितने, तो थर्टीन यानी कि तेरह कोशीय कोष्ठीय प्राणी यह होता है। बताइए कि मछली वर्ग की पहचान किस अंग से होती है? ऑप्शन नंबर ए ग्रासील लियो से मछली वर्ग की पहचान की जाती है। व्हेल एक स्तनधारी है क्योंकि क्योंकि इसमें चार प्रकोष्ठ का हृदय होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। मछली व्हेल जो है ना एक स्तनधारी है क्योंकि इसमें चार प्रकोष्ठ का हृदय होता है। जीव विज्ञान के जनक कौन है? देखिए जीव विज्ञान है ना, आज आपको इसका क्लास देख लेना है, ठीक है, जरूर इसका क्लास आप देख लीजिएगा। जीव जीव विज्ञान शब्द का जो यूज है सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था, अगर यह पूछेगा क्या बताएंगे आप? लैमार्क आपको ध्यान आ रहा होगा। चलिए बताइए सेवेंटी का राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जीव विज्ञान के जनक पूछेगा तो ये अरस्तु है, ठीक है। नंबर सेवेंटी वन बताना है कि वर्गीकरण के आधार की इकाई बताइए तो क्या होता है? ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, स्पीसीज होता है वर्गीकरण के आधार की इकाई। रुधिर में अधिकतर सी ओ टू ले जाया जा ले जाई जाती है कैसे? कार्बोहाइड्रेट आयनों के रूप में लिया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो आपका ये है ना डी राइट आंसर हो जाएगा। नंबर सेवेंटी टू का डी टिक करना है। नंबर सेवेंटी थ्री है कि शरीर में फास्फोरस पाया जाता है कहाँ पर? तो दांत में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अस्थियों तथा दांतों में, यह दोनों जगह आपको ध्यान रखना है, ठीक है। शरीर में रुधिर में ना अगर पूछेगा कार्बोहाइड्रेट के आयन के रूप में पूछा, ये फास्फोरस पूछेगा तो अस्थि और दांत इन दोनों जगह पर पाया जाता है, ठीक है, फास्फोरस। मानव के लाल रुधिर कणों जिसे आप आरबीसी के नाम से जानते हैं, इसका जीवन काल होता है कितने टाइम का होता है? तो ऑप्शन नंबर ए 120 दिनों का लाल, ये जो आपका मानव का लाल रुधिर कण का होता है जीवन काल। शरीर में सबसे बलशाली पेशी पाई जाती है जबड़ा में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नंबर 76 मैथ्स का क्वेश्चन है, इसे आप सॉल्व कर लेंगे, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे दे दिया जाएगा, डिस्कशन के साथ आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे कहा ना, ए का वजन बी के वजन से 20% अधिक है, जिसका वजन सी के वजन से 30% अधिक है। ए का वजन सी के वजन से कितना परसेंट है? सी का वजन पूछा है ना, तो आपको सी को मान लीजिए कुछ, मान लीजिए हंड्रेड के जी, बी का वजन उस हिसाब से कितना हो जाएगा, तीस परसेंट अधिक है ना, तो एक सौ तीस परसेंट हो जाएगा। और ए का वजन आपसे पूछा है, ठीक है, ए का वजन क्या है, बी के वजन से बीस परसेंट अधिक है, तो आप इसे कैसे एक सौ तीस गुने एक सौ बीस, बीस परसेंट ज़्यादा पूछा है तो एक सौ बीस बटे सौ करिएगा, सॉल्व करेंगे, जितना परसेंट आएगा वो आपका टोटल परसेंट में आएगा, उसमें से बस आपको सौ को हटाना है, जो आपका राइट आंसर आएगा यही यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, ठीक है। इसे आप सॉल्व कर लीजिएगा, डिस्कशन वगैरह भी दिया हुआ है, काफ़ी अच्छे से देख लीजिएगा, पीडीएफ ले लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। लूसेंट का होमवर्क वाला क्लास के लिए कुछ लोगों का मैसेज था कि सर टेलीग्राम पे करवा दीजिए, तो एक बात समझिए, टेलीग्राम पे फ़िलहाल करवाना पॉसिबल नहीं है, आप इस बात को समझ लीजिएगा। टेलीग्राम पे एमसीक्यूज करवाना पॉसिबल नहीं है। जो भी क्लास आपका लूसेंट का अभी के बाद आपका आएगा ना, जब ऑब्जेक्टिव वाला एमसीक्यूज करवाया जाएगा उसी टाइम आपको नेक्स्ट टॉपिक का होमवर्क आपको बता दिया जाएगा, उसे आप याद कर लेंगे, वहाँ से आपको चालीस पचास तीस जितना क्वेश्चन सही लगेगा वो आपको करवाया जाएगा, उसका जवाब आप बताइएगा। लूसेंट या फिर क्राउन बुक अगर है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप खरीद के रख लीजिए, आपको लेना ही पड़ेगा अगर आपको अच्छे से तैयारी करना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ।